Hello friends, welcome to Vidhyakulam online classes. आज की क्लास में मैं आपको सिखाने वाला हूं जितने भी मान होते हैं इनको आसान तरीके से अपनी फिंगर्स पर कैसे याद रखें। देखिए बिल्कुल आसान तरीका है, आपको कुछ भी रटना नहीं है, बस बहुत आसानी से आप लोग समझ लीजिए। इसके बाद कभी भी आप लोगों को कोई भी वैल्यू याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ चीज़ें आप समझ लीजिए, ध्यान रखिएगा कि अगर जीरो के नीचे कोई भी संख्या लिखी है तो हमेशा जीरो ही आएगा। जीरो है आपके, उसके नीचे कुछ भी लिख दो हमेशा क्या रहेगा, जीरो रहेगा। लेकिन अगर कोई भी संख्या के नीचे जीरो आ जाए तो वो अपरिभाषित होता है, यानी कहीं कहीं पर इनडिफाइंड, कहीं कहीं पर ये इन्फिनिटी का साइन भी आपको मिलेगा। तो वन अपॉन जीरो होता है तो अपरिभाषित, जीरो अपॉन वन जीरो होता है, बस आप ये ध्यान रखिएगा। बाकी आपको ये पता होना चाहिए कि टेन बराबर होता है साइन बटे कॉस। अब देखिए याद करने का तरीका क्या है आपकी फिंगर्स पर। फिंगर्स पर देखिए किसकी किसकी वैल्यू होती है, जीरो की होती है, तीस की होती है, पैंतालीस की होती है, साठ की होती है, नब्बे की होती है। तो आपको सिंपल सा देखिए, पहली उंगली जीरो, ये तीस, ये पैंतालीस, ये साठ और आपका ये नब्बे, ठीक है। अब देखिए याद रखने का तरीका क्या है। साइन पहला है ना साइन, तो साइन यहाँ से स्टार्ट होगा, हमेशा ध्यान रखिएगा। और सबसे पहले साइन जीरो की वैल्यू निकालनी है। साइन जीरो की वैल्यू निकालनी है तो क्या करेंगे, इसके नीचे कितनी उंगली है, कितनी उंगली है इसके नीचे। तो आप कहेंगे सर इसके नीचे तो कोई भी उंगली नहीं है, तो कोई भी उंगली नहीं है ना, जीरो उंगली है मतलब कोई नहीं है, तो ध्यान रखिए जीरो लिखिए आप। और जो भी आए यहाँ पर उसका आपको वर्गमूल निकाल देना है। उसका क्या करना है, वर्गमूल निकाल देना है। हम पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, दो ही लोग हैं ना, इसलिए हमेशा दो से भाग कर दीजिए। तो अब बताइए जीरो का कुछ भी करेंगे तो जीरो ही आएगा, बात समझ पाए। इसलिए देखिए साइन जीरो का मान क्या हो गया, जीरो। ऐसे ही देखिए बहुत आसान तरीके से आपको याद होगा। मैं आपसे पूछूं बताइए साइन तीस का मान क्या होगा, तो देखिए तीस यहाँ लिखा है, तीस के नीचे कितनी उंगली है, तीस के नीचे कहेंगे सर ये एक उंगली बचती है, तो नीचे जितनी उंगली बचे, जिसका भी मान निकालना होगा, नीचे जितनी उंगली बचे उसको आपको लिखना है और उसका वर्गमूल निकाल देना है और दो से बस भाग कर देना है, ठीक है। और तुरंत आपका आंसर मिलेगा। देखिए तीस के नीचे कितनी उंगली है, तीस के नीचे एक उंगली है, तो बस आप एक लिखिए और इसका वर्गमूल निकाल दीजिए, ठीक है। और हम पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, दो लोग हैं, दो से आपको भाग कर देना है। तो देखिए एक का वर्गमूल निकालेंगे तो एक आएगा और नीचे दो लिखा है तो दो, तो साइन तीस का मान कितना हो गया, एक बटे दो। अब आते हैं पैंतालीस की तरफ, तो देखिए ये पैंतालीस है, पैंतालीस के नीचे कितनी उंगली है, पैंतालीस के नीचे कहेंगे आप सर दो उंगली हैं, तो बस आप लिखेंगे दो और उसका वर्गमूल निकाल देंगे और क्या करना है, दो से भाग कर देना है। तो अब देखिए यहाँ पर Under root two upon two लिखा है तो इसको हम लोग क्या लिखते हैं, आप लोगों को पता होगा कि रूट टू अपॉन इसको लिखते हैं root two into root two. तो ये रूट टू से ये रूट टू कट जाता है, इसलिए ये आता है एक बटे रूट टू। आप ये भी लिख के करोगे ना तो आपका आंसर आ जाएगा। तो एक बटे रूट टू आपने देखा होगा किताबों में लिखा साइन पैंतालीस का मान। अब साइन साठ का मान निकालना है तो साठ का मान निकालना है तो नीचे जाइए, बताइए कितनी उंगली है, ये साठ है और साइन साठ का मान निकालना है तो नीचे कितनी उंगली है, एक दो तीन, तीन उंगली है ना, तो बस आप तीन लिखिए और इसका निकालिए वर्गमूल, ठीक है। और फिर क्या करना है, फिर मैंने क्या बताया, हम पढ़ा रहे हैं आप पढ़ रहे हैं, दो लोग हैं तो बस आप दो से भाग कर दीजिए। देखिए साइन साठ का मान कितना होता है, अंडर रूट तीन बटे दो होता है ना। आइए नब्बे पे आते हैं, ये नब्बे है। अब बताइए नीचे कितनी उंगली है, एक दो तीन चार, ये नब्बे है, नब्बे के नीचे कितनी उंगली, एक दो तीन चार, चार उंगली है, तो बस आप चार लिखिए, इसका वर्गमूल निकालिए और हम पढ़ा रहे आप पढ़ रहे हैं, दो लोग हैं, दो से भाग कर दीजिए। चार का वर्गमूल क्या होता है, तो आप कहेंगे सर दो होता है, दो बटे दो कितना आ गया, एक आ गया। बस साइन का ही तो मान आपको याद करना पड़ता है, और वो भी देखिए कितनी आसान तरीके से याद हो गया। कुछ नहीं, आपको फिंगर पे रखना है, जीरो तीस पैंतालीस साठ नब्बे। तो देखना है आपको कितनी नीचे उंगली है, जितनी नीचे उंगली बचे, जैसे किसी का भी मान निकालना है। मैंने आपसे पूछा अच्छा बताइए साइन साठ का मान, आपने कहा सर तीन उंगली है नीचे, एक दो तीन, तीन का वर्गमूल निकाला अंडर रूट तीन और बटे कितना दो, क्योंकि हम पढ़ा रहे हैं आप पढ़ रहे हैं, तो रूट थ्री बाई टू तुरंत आप बता पाएंगे, तुरंत विद इन सेकेंड आप बता पाएंगे। जैसे मैंने आपसे पूछा अच्छा बताइए साइन जीरो का मान, तो आप कहेंगे अरे नीचे तो कोई उंगली ही नहीं है, मतलब साइन जीरो का मान जीरो, तो आप तुरंत आसानी से आप लोग बता पाएंगे, ठीक है। अब कॉस का मान कैसे निकालेंगे, देखिए आपको पता है कि यहाँ से ये सारी चीज़ें उल्टी आती चली जाती हैं, लेकिन मैंने कहा नहीं फिंगर से ही बताना है। तो देखिए साइन में आपको नीचे की फिंगर देखनी होती है और कॉस का मान निकालने में बस आपको ऊपर की उंगली देखनी होगी। कॉस का मान निकालने में क्या ऊपर की देखनी होगी, क्या होगा, तो ऊपर की उंगली देखिए कितनी बची है, एक दो तीन चार, चार बची है ना, तो बस वही काम करना है आपको, चार लिखना है, उसका वर्गमूल निकालना है और हम पढ़ा रहे हैं आप पढ़ रहे हैं, दो से भाग दे देना। देखिए चार का वर्गमूल क्या होता है, दो बटा दो, तो कितना आ गया, एक आ गया। मैं आपसे पूछूं अच्छा बताइए कॉस तीस का मान, कॉस में क्या होता है, ऊपर बढ़ना है, साइन में क्या है, नीचे की उंगली देखनी है, कॉस में क्या है, ऊपर की उंगली देखनी है। तो देखिए मैं पूछूं कॉस तीस का मान बताइए, तो बताइए ऊपर कितनी उंगली है, एक दो तीन, तीन है ना, तो बस तीन लिखिए, वर्गमूल लगाइए और बटे दो कर दीजिए, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पर कॉस तीस का मान कितना हो गया, रूट थ्री बाई टू। आप फिंगर पर, फिंगर पर सारा कुछ याद रखेंगे, आपको कुछ भी बार बार लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
यहाँ पर देखिए 45 है, कितनी उंगली है ऊपर, कॉस 45 हम कर रहे हैं, साइन करते तो नीचे की उंगली देखते, कॉस कर रहे हैं तो ऊपर की उंगली देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर कितनी उंगली है, 45 है, तो कितनी उंगली बची ऊपर, एक दो, दो बची। तो हमको सिंपल से क्या करना है, अंडर रूट टू कर देना है और दो से भाग कर देना है। चाहे तो आप यही लिखा रहने दें, कोई गलत नहीं है, या फिर आप इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करना चाहते हैं तो फिर इसको root two into root two कर लें, रूट टू से रूट टू कैंसिल हो गया, एक बटे रूट टू। इस तरह से आप याद रखिएगा। इसके बाद मैंने आपसे कहा अच्छा बताइए कॉस 60 का मान, आपने कहा अच्छा ये 60 है, कितने ऊपर उंगली बची, एक उंगली बची, आपने कहा एक लिख दीजिए, वर्गमूल निकाल दीजिए और दो से भाग कर दीजिए, तो एक का वर्गमूल तो एक ही होता है, एक बटे दो आ गया। मैंने कहा अच्छा बताइए 90 का मान, तो आपने कहा 90 कॉस 90, चलिए ऊपर उंगली देखनी है, ऊपर तो कोई उंगली है ही नहीं, इसका मतलब जीरो है, कुछ नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से आप कॉस का मान निकाल लेंगे। बस टेन का मान कैसे निकलता है, टेन का मान निकलता है साइन बटे कॉस से, साइन बटे कॉस से, यानी इसको जब आप इससे भाग करोगे, देखिए साइन बटे कॉस, तो साइन जीरो का मान कितना था जीरो, और कॉस जीरो का मान कितना था एक, और जीरो बटे एक क्या होता है, मैंने बताया था जीरो बटे एक क्या होता है जीरो, तो बस आप लिख लीजिए जीरो। इसके बाद आपको टेन तीस का मान निकालना है, तो साइन तीस का मान कितना था, साइन तीस का मान था देखिए एक बटा दो, और कॉस तीस का मान कितना है अंडर रूट तीन बटे दो, तो बटा अंडर रूट तीन बटे दो, ये लिखा है ना साइन बटे कॉस। अब क्या करना होता है ध्यान रखिएगा, ऊपर ऊपर का गुणा नीचे नीचे का गुणा, तो बस एक गुणा दो ऊपर ऊपर का गुणा बटे नीचे नीचे का गुणा, दो गुणा अंडर रूट तीन। देखिए दो से दो कट गया तो कितना बचा एक बटे अंडर रूट तीन, तो इसका मान कितना आ गया एक बटे अंडर रूट तीन। बस आपको सिंपल सा साइन बटे कॉस कर लेना है, बस तुरंत आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए एक बटे रूट टू, अच्छा एक बात बताइए, टेन का मान साइन बटे कॉस होता है, और यहाँ टेन पैंतालीस का अगर मान निकालना है तो साइन पैंतालीस का मान कितना है एक बटे अंडर रूट टू, और बटे कर दीजिए कॉस पैंतालीस का मान कितना है एक बटे अंडर रूट टू। अच्छा एक बात बताइए, एक बटे रूट टू एक बटे रूट टू कट जाएगा ना, तो कितना बचेगा एक, तो यहाँ पर कितना आ गया एक। अब मैं आपसे पूछूं टेन साठ का मान, तो आप कहेंगे सर साइन बटे कॉस कर दीजिए, तो साइन साठ का मान कितना है, साइन साठ का मान है अंडर रूट तीन बटे दो, और कॉस साठ का मान कितना है एक बटे दो। फिर वही चीज़ ऊपर ऊपर का गुणा नीचे नीचे का गुणा, तो जब आप ऊपर ऊपर का गुणा करेंगे तो देखिए रूट थ्री इंटू टू बटे नीचे नीचे का गुणा दो गुणा एक, तो दो से दो कट गया, बचा कितना अंडर रूट तीन। तो यहाँ पर टेन साठ का मान कितना आ गया अंडर रूट तीन। अब यहाँ आप देख लीजिए टेन नब्बे का मान तो एक बटा जीरो हो जाएगा, क्योंकि साइन नब्बे का कितना है एक और कॉस नब्बे का कितना है जीरो, तो एक बटे जीरो कितना हो जाएगा अपरिभाषित। तो अपरिभाषित आप यहाँ लिख देंगे, कहीं कहीं पर आपको इन्फिनिटी भी देखने को मिलता है, ठीक है। इसका लॉजिक क्या है ये मैंने जीरो के भाग वाले कॉन्सेप्ट में बताया था कि इन्फिनिटिव कहाँ लिखा जाता है और अपरिभाषित कहाँ लिखा जाता है, तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं। अच्छा, अब मैंने पिछले video में आप लोगों को बताया था जो कॉट होता है वो किसका उल्टा होता है, टेन का, और वो कैसे याद करना बताया था वो भी मैंने बताया था, और कैसे इसको पहचाने याद करने का तरीका ये भी मैंने बताया था। उस चीज़ को जिसको देखना हो वो देख सकता है। तो देखिए जो कॉट होता है वो टेन का उल्टा होता है। जीरो का उल्टा क्या होगा, देखिए जीरो को ऊपर है, जीरो को नीचे कर दें तो ये क्या हो जाएगा, अपरिभाषित, तो इसको हम कर देंगे अपरिभाषित, ठीक है। इसके बाद एक बटे अंडर रूट तीन है, इसको पलट देंगे, बस नीचे वाला ऊपर और ऊपर वाला नीचे करना है, तो ये क्या हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा तो अंडर रूट तीन आ जाएगा। अच्छा बताइए एक लिखा है, एक को उल्टा करेंगे तो एक ही आएगा। अब देखिए इसको उल्टा करेंगे तो क्या आएगा, रूट थ्री के नीचे क्या है, कुछ नहीं है, तो आप अपने मन से एक मान लीजिए, तो इसको उल्टा करेंगे तो ये एक ऊपर चला जाएगा और ये नीचे आ चला आएगा। अपरिभाषित, अपरिभाषित किसको बोलते हैं, एक बटे जीरो को। तो अब क्या होगा, जीरो ऊपर चला जाएगा, तो जीरो ऊपर चला जाएगा तो यहाँ जीरो आ जाएगा। और सेक किसका उल्टा होता है, सेक होता है आपका कॉस का उल्टा। तो यहाँ पर देखिए एक लिखा है तो एक का उल्टा क्या होगा, एक होगा। यहाँ देखिए अंडर रूट तीन बटे दो लिखा है तो नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, तो ये टू ऊपर चला जाएगा और अंडर रूट तीन नीचे आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको केवल वैल्यू किसकी याद रखनी थी, साइन और कॉस की। देखिए सब कुछ अपने मन से आता चला जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर देखिए कॉस पैंतालीस, कॉस पैंतालीस कितना था, एक बटे अंडर रूट टू, तो रूट टू ऊपर नी, वन नीचे, वन नीचे लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए एक बटे दो था तो दो ऊपर चला जाएगा, एक नीचे आएगा, एक लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। जीरो का उल्टा क्या होता है, जीरो का उल्टा अपरिभाषित होता है, तो यहाँ पर लिख देंगे अपरिभाषित, ठीक है। इसके बाद कॉसेक, कॉसेक किसका उल्टा होता है, ये साइन का उल्टा होता है। देखिए जीरो आया तो जीरो का उल्टा ध्यान रखिएगा क्या होता है, अपरिभाषित, तो आप यहाँ अपरिभाषित रखेंगे। तो साइन तीस कितना होता है, एक बटे दो, तो दो का उल्टा क्या होगा, एक बटे दो का उल्टा कितना होगा, दो हो जाएगा। यहाँ पर देखिए एक बटे रूट टू लिखा है तो रूट टू ऊपर चला जाएगा, एक नीचे आ जाएगा, तो यहाँ कितना आ जाएगा, रूट टू आ जाएगा। यहाँ देखिए रूट थ्री बटे टू लिखा है तो ये दो ऊपर चला जाएगा, अंडर रूट तीन नीचे आ जाएगा, तो दो ऊपर चला गया और अंडर रूट तीन नीचे आ गया। यहाँ देखिए एक लिखा है तो एक का उल्टा क्या होगा, एक ही होगा। तो, तो आपने देखा कि कितना आसान तरीके से हमने इन सारी वैल्यू को याद कर लिया। कुछ भी रटने की ज़रूरत आपको नहीं है, रटेंगे तो हंड्रेड परसेंट गारंटी आप भूल जाएंगे। आप फिंगर से साइन की दो चार बार वैल्यू को ट्राई करिए, ऐसे ही अपने मन से सोचिए, साइन और कॉस आपको याद हो गया तो देखिए आपको टेन आराम से मिल गया। इसके बाद सारे कुछ विपरीत होते हैं, टेन का उल्टा कॉट होता है, कॉस का उल्टा करेंगे सेक मिलेगा, साइन का उल्टा करेंगे तो कॉसेक मिलेगा। इस तरह से हम सारी वैल्यू को विद इन सेकंड याद कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये सारी वैल्यूज़ आप लोगों को याद हो गई होंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी नए और कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.